Good afternoon everyone. आज हम पढ़ने वाले हैं क्लासिफिकेशन ऑफ माइक्रोऑर्गेनिजम्स के पोर्शन डी के बारे में, जिसमें it is the last portion of this classification of micro organisms. ये इसका नाम है 3domainsystem के आज हर एक डोमेन के बारे में हम डिटेल पढ़ने वाले हैं, ठीक है। This topic is belong to biotechnology BSc first student के पेपर सेकंड की फर्स्ट यूनिट का टॉपिक है और इस यूनिट का ये पार्ट नाइनटीन है। Let me introduce myself, Professor ruqaiyya. Okay, तो हमारा टॉपिक है domains of carllouisclassification. Carl Woese के क्लासिफिकेशन के बारे में आज हम पढ़ने वाले हैं और आज उनके डोमेन्स के बारे में पढ़ने वाले हैं। carllouisclassification मतलब 3 डोमेन क्लासिफिकेशन में तीन डोमेन बहुत ही इंपॉर्टेंट थे, domainarchaea, domainbacteria और domaineukarya. सबसे पहला है domainarchaea. The archaea domain includes all prokaryotic cells. They lack nuclear membrane, have distinct biochemistry. जो आर्किया डोमेन था उसमें सभी तरीके के प्रोकैरियोटिक सेल्स पाए जाते थे, उनमें न्यूक्लियर मेम्ब्रेन की कमी पाई गई और उनमें हर तरीके के अलग डिस्टिंक्ट बायोकेमिस्ट्री देखी गई, मतलब अलग तरीके की बायोकेमिस्ट्री उनमें देखी गई। इनकी बायोकेमिस्ट्री में हम कह सकते हैं they include RNA markers from bacterial cells, मतलब इन्हें आरएनए मार्कर्स क्यों कहा जाता है बैक्टीरियल सेल्स का, क्योंकि ये जो आर्किया है ये बहुत पुरानी, सबसे पहली और शायद सबसे ओल्डेस्ट स्पीसीज है ऑर्गेनिजम्स की, मतलब जीवाणु के टाइम पर इसे ही सबसे पहले लिविंग ऑर्गेनिज्म माना गया है, क्योंकि इसमें ये दिखता है कि ये आरएनए से जब बैक्टीरिया, ये इतना, इतना प्रिमिटिव है, इतना सरल है इसका स्ट्रक्चर और इसका जितना भी सिस्टम इतना सरल है कि इसके ही बाद कोई कॉम्प्लेक्स बैक्टीरिया या यूकारियोटा हो, पैदा हो सकता है। The archaea is considered as the oldest species of organisms on earth. इसे सबसे uh, पहली और सबसे पुरानी स्पीसीज माना गया है धरती पर। They can survive in extreme harsh environments that differentiated them from other domains. ये जो आर्किया है ये बहुत ही ज़्यादा कठिन और बहुत ही ज़्यादा खतरनाक एनवायरनमेंट में भी अपने आप को जीवित रख सकते हैं, इसीलिए इन्हें अलग डोमेन में डाला गया है।
The cell wall of archaea lacks peptidoglycan. हम अच्छे से जानते हैं जब भी सेल वॉल बनती है, जैसे प्लांट सेल्स में हमने देखा है, यूकारियोट्स में देखा है, प्लांट सेल वॉल बनती है तो उसमें पेप्टिडोग्लाइकेन पाई जाती है, लेकिन इनकी सेल वॉल में पेप्टिडोग्लाइकेन था ही नहीं। Archaea also contains ether leakage in the membrane. इसमें लीकेज भी पाया जाता था जिससे वो लोग अपना खाना एब्जॉर्ब, ये सब आ, खाना एब्जॉर्ब कर सकते थे, न्यूट्रिएंट्स एब्जॉर्ब कर सकते थे या तो गैसेस को इवॉल्व कर सकते थे। बहुत सारी चीज़ें इस लीकेज के थ्रू होती थी जो मेम्ब्रेन्स में उनके पाई जाती थी। Archaea has three phyla such as. Archaea के भी आगे जाकर तीन फाइलम निकले हैं, मतलब ब्रांचेस निकली हैं, शाखाएँ निकली हैं। उसमें सबसे पहला है Crenarchaeota. Crenarchaeota, they can survive at extremely high temperature and extremely low temperature. ये जो क्रेनार कायोटा थे, केओटा थे, उनमें ऐसी विशेषताएं पाई जाती थी कि वो जो थे लिविंग ऑर्गेनिज्म, मतलब एक आर्किया, ये इस तरीके के आर्किया थे जो ज़्यादा से ज़्यादा टेम्परेचर पर भी रह सकते थे, जीवित रह सकते थे और कम से कम टेम्परेचर पर भी जीवित रह सकते थे, जो आजकल के लिविंग ऑर्गेनिज्म में पॉसिबल नहीं हो पाता है। ये इसीलिए कहा जाता है कि ये हो सकता है कि प्रिमिटिव सबसे पहले लिविंग ऑर्गेनिज्म हो, क्योंकि ये अपने आप को हर तरीके के टेम्परेचर में ढाल लेते थे। उसके बाद आया you are Euryarchaeota, Euryarchaeota. Some of them are known as extremely halophiles. इन्हें एक्सट्रीमली हेलोफाइल्स भी कहा जाता है, जो बहुत ही ज़्यादा सेलाइन एनवायरनमेंट में अपने आप को जीवित रख सकते हैं। सेलाइन एनवायरनमेंट मतलब जहाँ पर नमक की मात्रा बहुत ही ज़्यादा होती है, ऐसे एनवायरनमेंट में, ऐसे पर्यावरण में अपने आप को जीवित रख सकते हैं, तो इन्हें एक्सट्रीमली हेलोफाइल्स कहा जाता था। और जितने भी हिंदी हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स हैं, it is necessary for you कि आप ये जो नाम है इनको अच्छे से याद करें, स्पेलिंग्स के साथ करेक्टली याद करें, क्योंकि इनका कोई ट्रांसलेशन नहीं होता है जो मैं इसका ट्रांसलेट आपको दूँ। Crenarchaeota, it includes all those species were found in single hot spring. ये कैसे लिविंग ऑर्गेनिज्म थे जो सिंगल हॉट स्प्रिंग मतलब जो गर्म पानी में रहने रहते थे, ऐसे लिविंग ऑर्गेनिज्म थे। और ये आज भी पाए जाते हैं Yellowstone national park USA में। फिर दूसरा डोमेन है domainbacteria. ये बैक्टीरिया को तो हम अच्छे से जानते हैं, बहुत ही ज़्यादा इसके बारे में हमें नॉलेज भी है। They are also prokaryotic cells. सबसे पहले बैक्टीरिया क्या है कि वो प्रोकार्योटिक सेल्स है, उनमें बहुत ही सिंपल स्ट्रक्चर पाया जाता है। With bacterial R R N A and contain diacyl glycerol lipids in their membrane. इनमें बैक्टीरियल आरएनए पाया जाता है और साथ ही साथ डाईअसाइल ग्लिसरॉल लिपिड इनके मेम्ब्रेन में पाया जाता है। इनके बाहर की बाहर सबसे बाहरी सतह पर पाए जाने वाली मेम्ब्रेन पर Diacyl glycerol membrane, diacyl glycerol lipid पाए जाते हैं। They are also called eubacteria. इनको you bacteria या ट्रू बैक्टीरिया भी कहा जाता है, मतलब इन्हें ही कहा जाता है कि ये एक्चुअल में बैक्टीरिया है। आर्कियो बैक्टीरिया बहुत ही ज़्यादा प्रिमिटिव हो जाते हैं, इसलिए उनको ना ट्रू बैक्टीरिया नहीं कहेंगे। ट्रू बैक्टीरिया तो हम domainbacteria को ही कहेंगे या you bacteria भी बैक्टीरियाज को ही कहेंगे। Their cell membrane contains ester linkage between unbranched fatty acid chains and glycerol. Their cell wall made up of peptidoglycan. Same चीज़ कि इनके सेल वॉल, इनके सेल मेम्ब्रेन में मतलब बाहरी मेम्ब्रेन में लिंकेज पाया जाता है अनब्रांच्ड फैटी एसिड, जो फैटी एसिड जो आ, हमारे सेल लिविंग ऑर्गेनिज्म या बैक्टीरिया की सेल मेम्ब्रेन में पाए जाते हैं, उनके फैटी एसिड चेन्स और ग्लिसरॉल में लिंकेज मतलब उनमें एक बांध पाया जाता है और उनकी सेल वॉल भी पेप्टिडोग्लाइकन से बनी हुई होती है। There are five phyla of the bacterial domain such as bacterial domain में आ, आ, मतलब बैक्टीरियल डोमेन या डोमेन ऑफ बैक्टीरिया में पांच फाइला पाए जाते हैं, मतलब उनकी पांच शाखा है। सबसे पहला है प्रोटियोबैक्टीरिया। इसके एग्जाम्पल है प्रोटियोबैक्टीरिया के E coli, Escherichia coli, Salmonella typhus, Legionella, Helicobacter pylori. जो ये जो हेलिकोबैक्टर पाइलोरी किसका कॉज होता है या किसका कॉजेटिव एजेंट है, ये अल्सर पैदा करते हैं। Neisseria gonorrhoeae, cause of gonorrhoea disease, ये गोनोरिया डिजीज पैदा करते हैं। तो ये प्रोटियोबैक्टीरिया में इनका नाम आ जाते हैं। अब मैं प्रोटियोबैक्टीरिया की क्या-क्या अलग विशेषता है वो नहीं बता सकते, ये इतना इतना हमें टॉपिक को डिटेल नहीं करना है। आपको सिर्फ और सिर्फ क्या याद रखना है, इनके दो या तीन एग्जाम्पल्स। अगर ये सभी एग्जाम्पल आप अपनी कॉपी में लिखेंगे तब भी आपको जाकर एग्जाम में दो या तीन को अटेम्प्ट कर पाएंगे। Cyanobacteria, The example of cyanobacteria is photosynthetic blue-green bacteria which produce oxygen gas. Cyanobacteria एक ऐसा बैक्टीरिया होता है जो ऑक्सीजन को प्रोड्यूस करता है और वो फोटोसिंथेसिस प्रक्रिया करने के लिए सक्षम होता है, इसलिए इसे ब्लू ग्रीन अलगी भी कह सकते हैं या तो ब्लू ग्रीन बैक्टीरिया भी कह सकते हैं, दोनों चीज़। Eubacteria, the example of eubacteria is Clostridium, Clostridium tetanus botulinum. ये टेटेनस बोट्यूलिज्म को आ, आ, करता है, मतलब बीमारी फैलाता है क्लोस्ट्रीडियम। और बेसिलस माइकोप्लाज्मा जो निमोनिया फैलाती है, बेसिलस और माइकोप्लाज्मा फैलाती है निमोनिया, ठीक है। फिर क्लेमाडाई, chlamydias, the example of chlamydias is Giardia, chlamydia, S T D etcetera. ये जो जियार्डिया होती है वो क्लेमाइडिया ये बीमारियां फैलाती है, chlamydias. Spirochetes, the example of spirochetes is spiral bacteria. ये स्पाइरल बैक्टीरिया होते हैं जो साइफिलिस की बीमारी फैलाते हैं या तो लाइम डिजीज फैलाते हैं।
उसके बाद सबसे आखिरी वाला हमारा डोमेन है domaineukarya. अब इस domaineukarya में क्या इंपॉर्टेंट है? These are eukaryotic cells with a membrane bound nucleus. इनमें मेम्ब्रेन बाउंड न्यूक्लियस पाए जाते हैं। Their membranes contain their membranes between unbranched fatty acids and glycerol. इनकी जो मेम्ब्रेन्स होती है उनके बीच में अनब्रांच फैटी एसिड की चेन और ग्लिसरॉल के बीच में ब्रांचिंग पाई जाती है, मतलब उनमें बांध पाए जाते हैं। They lack peptidoglycan on their cell wall. इनके सेल वॉल में भी पेप्टिडोग्लाइकेन्स नहीं होते हैं। Eukarya inhibit the antibacterial antibiotics but sensitive to antibiotics that affect eukaryotic cells. वैसे तो यूकारिया जो डोमेन में पाए जाने वाले लिविंग ऑर्गेनिजम्स रोकते, रोक सकते हैं, इनिबिट कर सकते हैं एंटीबैक्टीरियल एंटीबायोटिक्स को। मतलब एंटीबैक्टीरियल कौन से कि किसी पर्टिकुलर बैक्टीरिया के अगेंस्ट जो एंटीबायोटिक्स निकलते हैं उनसे इनिबिट हो सकते हैं, लेकिन सेंसिटिव होते हैं एंटीबायोटिक्स के। मतलब अगर कोई हम एंटीबायोटिक उसमें डालते हैं तो वो उससे अफेक्ट हो जाते हैं। There are presently four kingdoms of eukarya such as first उनकी चार शाखाएँ होती है। सबसे पहले है Protista. There are slime moulds. Protista में कौन से लिविंग ऑर्गेनिज्म पाए जाते हैं? स्लाइम मोल्ड्स, यूग्लेनोइड्स, यहाँ पर आप देख सकते हो यूग्लेनोइड्स भी आप नहीं लिखा है तो आप लिख भी सकते हो, कोई, कोई डिफिकल्टी नहीं है। Euglenoids, algae and protozoans. Fungi, there are sac fungi, club fungi, yeast and moulds. Plantae में there are mosses, ferns, conifers and flowering plants. Animalia में हम ही आ जाते हैं, these are sponges, worms, insects and vertebrates. Okay, इस प्रकार से ये कंप्लीट क्या कहलाते हैं? domaineukarya. सो, आज की वीडियो तो हमारी यहीं पर समाप्त होती है, लेकिन यहाँ पर तक मतलब domaineukarya तक हमने समझ लिया है कि क्लासिफिकेशन ऑफ माइक्रोज्म्स क्या है और उन, उन और चार तरह के क्लासिफिकेशन अब तक दिए गए हैं ऑर्गेनिजम्स के क्लासिफिकेशन में। सो, आज की क्लास यहीं पर समाप्त होती है। Thank you.